मैं राजेश स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल medistar पर। आज की वीडियो में हम जो है बात करेंगे कि कौन से दो इंजेक्शन, ठीक है, मतलब दो इंजेक्शन रहेंगे एक साथ मिला करके, एक साथ उसको मिलाना है, आरएल ड्रिप में दिए जा सकते हैं। मेनली फोकस किया गया है आरएल ड्रिप पर, ठीक है। यहाँ देखिए लिखा गया है आरएल ड्रिप। अब क्या है, आरएल ड्रिप में कौन कौन से दो इंजेक्शन ऐसे हैं जिनको एक साथ मिला करके आप दे सकते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। कौन से दो इंजेक्शन, मतलब ऐसे कौन से दो इंजेक्शन है भाई साहब जिनको आप आपस में मिला करके आरएल ड्रिप में नहीं दे सकते हैं। अभी आप क्या था, दिया जा सकता है और नहीं दे सकते, दोनों की जानकारी आज की वीडियो में आपको देने की कोशिश की जाएगी। कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। यहाँ देखिए नोट लिखा गया, ठीक है, मेरे हर एक पॉइंट पर, हर एक वर्ड पर गौर किया जाए, सुना जाए, समझा जाए। अब अगर कहीं भी नोट लिखा हो, चाहे वीडियो के दौरान, चाहे कॉपी में, चाहे किताब में, या फिर कहीं पर भी नोट अगर लिखा गया तो समझ लीजिए ये जो है कुछ ज़रूरी बात बताने की कोशिश की जा रही है। अब नोट है, यदि किसी आरएल ड्रिप में, ओके सुनो, एमबीआई मल्टीविटामिन का एनी इंजेक्शन मिलाया गया हो तो उसमें और कोई अन्य इंजेक्शन ना मिलाएं। ये रूल होता है हंड्रेड परसेंट सेफ, ठीक है, हंड्रेड परसेंट सेफ ये रूल होता है कि अगर कोई भी आरएल इंजेक्शन है, यहाँ देखिए है, और उसमें कोई भी मल्टीविटामिन, यहाँ देखिए मल्टीविटामिन है, अगर इसको मिक्स कर दिया गया है तो इसमें एनी अदर, एनी वन, कोई भी जो है अन्य इंजेक्शन आप मिक्स नहीं कर सकते, ठीक है, समझ गए, क्लियर हुआ। लेकिन आगे हम डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से दो इंजेक्शन मिक्स कर सकते हैं, ज़रूरत पड़ती है मिक्स करके चढ़ाने की। तो सबसे पहले हम आपको आरएल के बारे में बता देते हैं, क्योंकि मेरी वीडियो अगर आप देख रहे हो तो आपको कंप्लीट जानकारी मिलनी चाहिए, आधी अधूरी जानकारी से नुकसान हो सकता है। वैसे तो आरएल के ऊपर हम फुल वीडियो लाए हैं कि आरएल का प्रयोग कहाँ होता है, डोज, साइड इफेक्ट, कॉन्ट्राइंडिकेशन सब कुछ बताए हैं, लेकिन यहाँ थोड़ा शॉर्ट में समझ लीजिए कि आरएल का यूज कहाँ कहाँ करते हैं। किसी का जो है ब्लड लॉस हो गया, ठीक है, ब्लड लॉस, खून बह गया है, वहाँ आरएल चढ़ेगा। डिहाइड्रेशन है, डायरिया कारण डिहाइड्रेशन है, उल्टी होने के कारण डिहाइड्रेशन है, वहाँ चढ़ेगा, ठीक है। तो डायरिया वगैरह आजकल जो है जल्दी चलने वाली है आने वाले महीनों में, अप्रैल मई तक, ठीक है। तो वहाँ पे RL most of the cases में यूज होगा ही होगा। लो बीपी में इसका प्रयोग करते हैं। लो बीपी, अगर किसी की हल्का फुल्का लो बीपी हो गई है, उसको आरएल चढ़ाओगे, एमबीआई डाल करके चढ़ा दोगे तो उसकी बीपी नॉर्मल हो जाएगी।
अब क्या है, यहाँ तक तो आपको क्लियर हुआ आरएल। आरएल में रिंगल रिंगल लैक्टेट आरएल को बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म है आरएल, ठीक है। अब मल्टीविटामिन का प्रयोग कहाँ होता है जानते ही हो, कमजोरी है किसी को, जनरली डायरिया वगैरह होती है तो कमजोरी आ ही जाती है, डाल करके चढ़ा सकते हो। ब्लड लॉस हो गया तब भी कमजोरी आएगी, हाथ पैर में झुनझुनी होगी, थकान लगेगा, तो ऐसे में चढ़ा सकते हो। चक्कर भी आएगा अगर ब्लड लॉस हो गया आएगा, ठीक है, हीमोग्लोबिन की कमी है अगर किसी के बॉडी में तो क्या है, चक्कर वगैरह आ सकता है। तो ऐसे में एमबीआई डाल करके आरएल चढ़ाएंगे तो काफ़ी हद तक जो है कंट्रोल होगा और आयरन फोलिक एसिड की गोली देंगे। तो कुल मिला जुला के मेरा मोटे मोटा जो है कहने का मतलब क्या था कि अगर कोई आरएल ड्रिप चढ़ा रहे हो, उसमें मल्टीविटामिन डाले हो तो कोई अन्य इंजेक्शन नहीं डालोगे, लेकिन लेकिन नोट, यहाँ भी नोट लिखा गया। अब जहाँ भी नोट लिखा गया है समझ लीजिए बहुत ही अच्छी बातें बताई जा रही हैं। क्या लिखा गया है, आरएल में सिर्फ उन्हीं दो इंजेक्शन को एक साथ मिक्स कर सकते हैं। भैया कौन से जो इंजेक्शन? अरे सर बताओगे कौन से दो इंजेक्शन? रुको बता रहे हैं। जिन दो इंजेक्शन को एक ही सिरिंज में मिक्स करके लगाते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया, रुको मैं बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ। आरएल है, इसमें दो इंजेक्शन मिक्स करना है, टू इंजेक्शन, ठीक है, टू इंजेक्शन मिक्स करना है। रुको, आरएल है, एक इंजेक्शन ए है, एक इंजेक्शन ए है, इन दोनों को आप मिक्स कर सकते हो। लेकिन आप जानोगे कैसे, इन दोनों इंजेक्शन को अगर आप एक ही सिरिंज में भरते हो, इन दोनों इंजेक्शन को अगर आप एक ही जो है सिरिंज में भरते हो और कोई भी दिक्कत नहीं होती है, आप इन दोनों के एक में मिक्स करके भर करके पेशेंट को लगा सकते हो, चाहे आईवी चाहे आईएम, अगर लगा सकते हो तभी इन दोनों इंजेक्शन को आरएल में डालोगे, तभी जो है डालोगे, वरना नहीं डालोगे। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि आरएल में सिर्फ उन्हीं दो इंजेक्शन को एक साथ मिक्स कर सकते हैं जिन दो इंजेक्शन को एक ही सिरिंज में मिक्स करके लगा सकते हैं। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट, डन हुआ, ओके। अब थोड़ा सा मतलब समझ लीजिए कि कौन कौन से इंजेक्शन आप मिक्स कर सकते हो। सबसे पहला है रेनिटिडिन के साथ में मेटोक्लोप्रामाइड। कहाँ पे यूज होता है? किसी को गैस बना है, गैस के कारण उल्टी हो रही है, हल्का फुल्का चक्कर आ रहा है, तो वहाँ पे जो है रेनिटिडिन प्लस मेटोक्लोप्रामाइड मिला करके लगाया जा सकता है। ध्यान दें यहाँ जो पेरिनार्म लगाया गया है ये आईवी फार्म वाला है, ठीक है, आप आईवी वाला ही लेंगे अगर आपको ड्रिप में डालना है तो। मेटोक्लोप्रामाइड हो गया, रेनिटिडिन हो गया, दोनों को एक ही सिरिंज में मिक्स करके आप डायरेक्ट भी लगा सकते हो आईवी आईएम, ठीक है, या तो फिर ड्रिप में डाल दो, आरएल में डाल दो, आरएल में इन दोनों को एक साथ डाल करके चढ़ा सकते हो, गैस है उल्टी आ रही है तब उसके लिए, ठीक है, समझ गए, ओके। डेक्सा एविल, डेक्सा एविल का प्रयोग कब किया जाता है? कोई एलर्जिक रिएक्शन वगैरह हो गया, मान लीजिए आप ड्रिप चढ़ाने जा रहे हैं या फिर चढ़ा रहे हैं, कोई दवा से उसको जो है एलर्जी हो गई, तो तुरंत ही आप डेक्सोना और एविल दोनों को एक में मिक्स करके जो है ड्रिप में डाल देंगे, ठीक है। वैसे तो आप देखे होंगे डेक्सा प्लस एविल दोनों को डायरेक्ट एक ही सिरिंज में मिक्स करके लगाया जाता है। अब जब एक ही सिरिंज में इसको इसको मिक्स करके लगाया जाता है तो जाहिर सी बात है इन दोनों को आप R L I V drip में भी डाल सकते हो। थोड़ा सा हम आपको और समझा दें, यहाँ देखिए लिखा गया है dexamethasone sodium phosphate injection IP. कहीं कहीं आईपी लिखा होता है, कहीं कहीं बीपी लिखा होता है, कहीं कहीं यूएसपी लिखा होता है, लिखा होता है कि नहीं, ठीक है। तो आईपी का मतलब होता है इंडियन फार्माकोपिया, बीपी का मतलब होता है ब्रिटिश फार्माकोपिया, यूएसपी का मतलब होता है यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया। ये जो है मतलब Medicine जहाँ बनाई जाती है, जैसे बनाई जाती है, जो उसका प्रोसीजर होता है उसको मेंशन किया जाता है यूनाइटेड स्टेट या फिर ब्रिटिश फार्माकोपिया या फिर इंडियन फार्माकोपिया, ठीक है। तो ये जो है डेक्सामेथासोन है, ये इंडियन फार्माकोपिया द्वारा है बनाई गई है, ठीक है। फेनरामाइन ये भी इंडियन फार्माकोपिया, ठीक है, क्लियर हुआ। अब क्या है, डेरीफाइलिन प्लस डेक्सामेथासोन दिया जा सकता है किसी को सांस फूलने की दिक्कत, कोई व्यक्ति सांस प्रॉपर नहीं ले पा रहा है या फिर कोई अस्थमा वाला पेशेंट आरएल वगैरह चढ़ रहा है, तो उसमें डेरीफाइलिन को डेक्सामेथासोन के साथ मिक्स करके मतलब एक ही ड्रिप में डाल करके चढ़ा सकते हैं। समझ गए, डेरीफाइलिन में इटोफाइलिन एंड थियोफाइलिन है। यहाँ देखिए इसमें डेक्सामेथासोन स्टेरॉइड है। बेसिकली अगर आप ड्रिप नहीं चढ़ा रहे हैं और कोई अस्थमा वाला नॉर्मल भी पेशेंट मिलता है तो उसको भी आप जो है डेरीफाइलिन प्लस डेक्सामेथासोन मिला करके आईवी आईएम दिए सकते हैं, ठीक है। कोई भी रूट से लगाएंगे, आईवी रूट से चाहे फिर आईएम रूट से, तो आराम मिल जाता है, ठीक है। समझ गए, क्लियर हुई बात। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है, नीचे लाइक का बटन है, लाइक दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट जानकारी आपको medistar channel पर रेगुलर बेसिस पर जो है मिलती रहती है, ठीक है। आप हमारे चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, ओके। सिंपल है, जेंटा प्लस डेक्सा भी मिक्स करके आईवी ड्रिप में चढ़ा सकते हैं। वैसे आप जानते होंगे कि जेंटामाइसिन में डेक्सामेथासोन मिक्स करके लगाया जाता है, और क्यों लगाया जाता है, ऐसा देखा गया है कि जब भी आप जेंटामाइसिन प्लस डेक्सामेथासोन को एक ही सिरिंज में मिक्स करके लगाते हैं तो जिस भी बीमारी को ठीक करने के लिए लगाते हैं वो बीमारी बहुत ही फास्ट रिकवर होती है, बहुत ही जल्दी ठीक होती है। तो ऐसे में आप ड्रिप में भी जेंटामाइसिन और डेक्सामेथासोन को मिक्स करके एक ही ड्रिप में दे सकते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ तक बात? क्लियर हुआ तो जरा हाजिरी लगाओ लाइक करके, ठीक है। तो डेक्सामेथासोन जेंटामाइसिन क्लियर हो गया, ओके। यहाँ देखिए नोट लिखा गया है। अभी आप सोच रहे होंगे इस वीडियो में बार-बार नोट क्यों लिखा जा रहा है, तो नोट का मतलब मैं बता दिया कि जो है कोई ज़रूरी बात होती है तभी नोट लिखा जाता है। ऐसे दो इंजेक्शन मिक्स ना करें अगर किसी भी ड्रिप में, या फिर कभी भी दो ऐसे इंजेक्शन को मिक्स करके आप नहीं लगा सकते हैं। अगर उन दो इंजेक्शन को मिक्स करने के बाद डिस्कलरेशन हो जाता है, उनका कलर मतलब बदल जाता है, उनके विस्कोसिटी में चेंज आ जाता है, या फिर प्रेसिपिटेशन में जो है चेंज आता है, प्रेसिपिटेशन हो जाता है, जो सोल्यूशन है दूधिया हो जाता है, गाढ़ा हल्का मिल्की जैसा हो जाता है, या फिर बिकम सॉलिड। अगर उन दो इंजेक्शन को मिक्स करने के बाद वो सॉलिड हो जाते हैं, ठोस का रूप धारण कर लेते हैं, तो ऐसे दो इंजेक्शन कभी भी मिक्स करके आप आरएल में नहीं दे सकते हो, या फिर ऐसे दो इंजेक्शन कभी भी मिक्स करके आप डायरेक्ट भी नहीं लगा सकते हो, ठीक है। I hope आज की वीडियो देखने के बाद आपको काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं कि आप RL iv drip में कौन-कौन से इंजेक्शन, तीन चार इंजेक्शन का नाम बताएंगे जो भी आप मिक्स करते हो, आप मिक्स करके लगाते हैं, लेकिन आप कमेंट करोगे, ठीक है, ओके। सो आज की वीडियो में इतना ही था। I hope सब कुछ क्लियर हुआ होगा, फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पे पहली बार विजिट किए हों तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो में बस इतना ही था।